Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, एनटीए द्वारा नीट का रिजल्ट प्रिपेयर करते समय टाई ब्रेकिंग का यूज़ किया जाता है। टाई ब्रेकिंग का मतलब होता है दो या दो से अधिक स्टूडेंट के नीट एग्जाम में अगर सेम मार्क्स आते हैं तो उनको ऑल इंडिया रैंक कैसे अलॉट होगी, फर्स्ट प्रेफरेंस कौन से स्टूडेंट को दिया जाएगा, क्योंकि medical कोर्सेज में admission ऑल इंडिया रैंक के अकॉर्डिंग ही होता है और हर एक स्टूडेंट को एक ऑल इंडिया रैंक अलॉट की जाती है। तो एनटीए ने टाई ब्रेकिंग का रूल बना रखा है और उस रूल में इस बार थोड़ा सा चेंज हुआ है। तो आइए जानते हैं क्या है ये रूल और इसमें इस बार क्या चेंजिंग हुई है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि अगर आपको mbbs, bds, ayush और वेटनरी कोर्सेज के बारे में जानकारी लेनी है तो मैंने इसके बारे में बुक लिख दी है। आप इसी बुक को हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.com या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है उससे भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें मैंने चॉइस लिस्ट, टॉप से लोवेस्ट के क्रम में कॉलेज, डॉक्यूमेंट्स क्या रिक्वायरमेंट है, first round, second round, mop up round का क्या प्रोसेस है, इसके बाद में इसमें fees स्ट्रक्चर, seat मैट्रिक्स वगैरह के बारे में सब कुछ अच्छी तरह से समझाया गया है, तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो अभी हम वीडियो के बारे में बात करते हैं। तो इसमें जो टाई ब्रेकिंग का सिस्टम है वो 21 में इस प्रकार से रखा गया है। सबसे पहले अगर दो या दो से अधिक कैंडिडेट को सेम मार्क्स आते हैं, मान लो अगर दो या दो से अधिक स्टूडेंट को 600 मार्क्स आ रहे हैं, तो जिसमें सबसे पहले उस कैंडिडेट को प्रेफरेंस दिया जाएगा जिसके बायो में मार्क्स ज़्यादा हैं। मान लो 600 मार्क्स आ रहे हैं, किसी स्टूडेंट के बायो में 170 मार्क्स आ रहे हैं और दूसरे स्टूडेंट के 165 आ रहे हैं, तो 170 वाले को पहले रैंक अलॉट की जाएगी। ये मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ। अगर इसमें मान लो किसी कैंडिडेट, दो या दो से अधिक कैंडिडेट के सेम मार्क्स हैं और बायो में भी सेम मार्क्स हैं, तो फिर उसके केमिस्ट्री के मार्क्स देखे जाएंगे। मान लो किसी कैंडिडेट के 600 मार्क्स हैं, बायो में भी दोनों कैंडिडेट के 170 170 मार्क्स हैं, तो उसके केमिस्ट्री में मार्क्स देखे जाएंगे। जिस कैंडिडेट के केमिस्ट्री में ज़्यादा मार्क्स होंगे उसको पहले रैंक अलॉट की जाएगी। अभी जिन कैंडिडेट्स के बायो में भी सेम मार्क्स हैं और केमिस्ट्री में भी सेम मार्क्स हैं, ऐसे बहुत से कैंडिडेट होंगे जिनके बायो में भी मार्क्स सेम होंगे, केमिस्ट्री में भी मार्क्स सेम होंगे, तो फिर उनके नेगेटिव मार्क्स को देखते हुए उन्होंने इनकरेक्ट कितने किए हैं, तो जिसने कम इनकरेक्ट किए हैं उसको पहले प्राथमिकता दी जाएगी, जिसने करेक्ट ज़्यादा किए हैं उसको पहले प्राथमिकता दी जाएगी। तो ये तीन रूल्स पर इस बार है वो tie-breaking सिस्टम यानी कि रिजल्ट तैयार किया जाएगा और दो या दो से अधिक कैंडिडेट को सेम मार्क्स या परसेंटाइल होने पर उनको इस प्रकार से इस ऑर्डर में प्रेफरेंस दिया जाएगा। 2020 में ये कुछ अलग था। 2020 में ये तीन कंडीशन तो थी ही, फोर्थ कंडीशन इसमें एज की थी, तो इसमें जो एज की कंडीशन है वो हटा दी गई है। इसमें ऑर्डर के एज में भी था, यानी कि जिसकी ज़्यादा एज थी उसको पहले लिया जाता था, कम एज थी उसको बाद में लिया जाता था। इस ऑर्डर को हटा दिया है। तो इसमें कुछ खामियां हैं। इसमें खामियां ये हैं कि जैसे मान लो अगर 720 दो कैंडिडेट को 720 मार्क्स आते हैं तो उनके तो बोटनी बायोलॉजी में भी सेम मार्क्स होंगे, बोटनी और जूलॉजी में, इसके बाद केमिस्ट्री में भी सेम मार्क्स होंगे और इनके इनकरेक्ट आंसर तो होंगे ही नहीं, क्योंकि इन्होंने तो सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट किए होंगे। तो इस कंडीशन में उन दोनों का जो ऑल इंडिया रैंक है वो अलॉट करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा अगर ये एज का ऑर्डर नहीं रखते हैं तो। तो यहाँ एक प्रॉब्लम आ सकती है। ये ऊपर वाले रैंक में ही आएगी, डाउन रैंक में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि डाउन रैंक में एक एक मार्क्स पर हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार स्टूडेंट होते हैं। तो ये कंडीशन 720 वाले मार्क्स के कैंडिडेट में आ सकती है, 715 वाले में आ सकती है, 710 में भी ये कंडीशन आ सकती है, प्रॉब्लम आ सकती है। तो इन्होंने एज का जो फैक्टर है वो इस बार रखना चाहिए था, क्योंकि अभी धीरे-धीरे पेपर इजी होता जा रहा है, बच्चों के मार्क्स ज़्यादा आते जा रहे हैं, तो ऊपर वाले बच्चों के सेम मार्क्स हो सकते हैं, कोई ये बड़ी बात नहीं है। तो ये एक जानकारी थी, स्टूडेंट काफ़ी कमेंट्स कर रहे थे ये tie-breaking सिस्टम क्या है उसके बारे में, तो मैंने आपको ये पूरी जानकारी दे दी है। अदर वीडियो में अदर इन्फॉर्मेशन के साथ में मैं Harsahay Chopra आपसे आपके सामने फिर हाजिर होऊँगा एक नए वीडियो के साथ, नई अपडेट के साथ में। तब तक मैं आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।